अब कई लोग ये कहेंगे कि 10 साल में तो अगर हम ये पैसा जमा करें तो बैंक में भी मेरा दूना हो जाएगा। पहली चीज़, बैंक में आपको मैक्सिमम रिटर्न अगर हम सात परसेंट मानते हैं तो 10 साल में जस्ट डबल हो जाएगा, लेकिन आप वहाँ पे एक साथ पैसा जमा कर रहे हैं। hello friends, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम लोग एक विशेष विषय पर चर्चा करेंगे। तमाम व्यूवर्स की Queries भी आती हैं और पूछते रहते चैट बॉक्स के द्वारा कि हम करोड़पति बनना चाहते लेकिन 10 साल में बनना चाहते। देखिए, कोई भी ऐसा कार्य नहीं है कि जो पूरा ना किया जा सके। अगर इच्छा दृढ़ शक्ति है, दृढ़ इच्छा शक्ति है तो सारे काम किए जा सकते हैं। पेशेंस के साथ काम किया जाए तो सारी चीज़ें की जा सकती हैं। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, प्लान तो करते हैं पूरी चीज़ें, उसके बाद बीच में उसको ड्रॉप कर देंगे या डिले करते रहेंगे। बहानेबाजी होती रहेगी कि इस महीने मेरे पास ये खर्चा आ गया, अगले महीने ये खर्चा आ गया। जो समय आपका है, जो डिसाइड कर लिया या जो खर्चे आपके जिस समय होने हैं वो तो होने ही होने, उसमें कोई किसी भी तरह का व्यवधान उत्पन्न नहीं हो सकता या रुक नहीं सकते। आपका बेटा अगर जो है 10 साल बाद उसको हायर एजुकेशन के लिए बाहर जाना है तो 10 साल में ही जाएगा। ये नहीं कि आप उसको डिले करके 2-3 साल कर दे, कर देंगे तो उसका हो सकता है कैरियर जो है चौपट भी हो सकता है या उसमें फर्क पड़ जाए। तो इन्हीं सब चीज़ों पे चर्चा करेंगे। देखिए, कई ऑप्शंस हैं कि जिसके द्वारा आप बन सकते हैं करोड़पति। पहली चीज़ तो आप रियल एस्टेट में जा कर के पैसा लगा दीजिए, लेकिन उसमें आपके पास लिक्विडिटी नहीं होगी कि पैसा जब ज़रूरत पड़ेगी आप निकाल नहीं सकते हैं। दूसरा, आप गोल्ड में लगा दें। गोल्ड में लगाएंगे तो उसमें भी यही दिक्कत आएगी, लेकिन आप जो है उसके लिए पार्ट में तो ख़रीद नहीं सकते कि मैंने जो है ज्वेलरी खरीदी, आज 10 ग्राम की खरीदी, कल जो है फिर 10 ग्राम की खरीदी, जब सेल करना है मुझे ज़रूरत पड़ी तो क्या आप अपनी ज्वेलरी को पार्ट्स में करके, टुकड़े में करके, काट काट करके बेचेंगे? नहीं ना। तीसरा ऑप्शन है कि बैंक में जा कर के कर दें। बैंक में इतना अच्छा रिटर्न नहीं होगा। दूसरी चीज़, जो रिटर्न होगा भी तो अगर मान लीजिए कोई 30% के टैक्स स्लैब में है तो 30% के टैक्स स्लैब में के हिसाब से उसका पहले टैक्स कट जाएगा या टैक्स पे करना पड़ेगा। जैसे समझ लीजिए कि मान लीजिए किसी की इनकम 30 लाख रुपए है और उसने 1 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट किया, उसको 7% का ब्याज मिल रहा है। बैंक ने उससे कहा कि हम 7% ब्याज देंगे आपको, और वो 30% के स्लैब में है। पोस्ट टैक्स उसके पास कितना रिटर्न आ रहा है? पोस्ट टैक्स उसके पास आएगा छः से फोर पॉइंट टू परसेंट। यानी कि जो वो सोच रहा था कि मेरे पास 7 लाख रुपए आएगा, 7 लाख रुपए ना करके चार लाख बीस, चार लाख बीस हज़ार आएगा।
चार लाख बीस हज़ार रुपये हर महीने हर साल उसके पास आएगा। और इन्फ्लेशन रेट जो महंगाई दर चल रही वो आपकी सात परसेंट। अब सात में से आप जो है जो काम आज की डेट में एक करोड़ पे हो रहा है वो अगले साल जा कर के एक करोड़ सात लाख में होगा और आपके पास रिटर्न कितना आ रहा है, चार लाख बीस हज़ार रुपये। इसका मतलब तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये आप लॉस पे हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि हम जो है लॉस में नहीं, हमारा जो है गारंटी मिल रही। ज़्यादातर लोग गारंटी के चक्कर में ही अपना नुकसान कर बैठते हैं। और एक सबसे अच्छा ऑप्शन है कि म्यूचुअल फंड में SIP कर ली जाए। SIP का मतलब होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। इसमें आपको हर महीने एक जो फिक्स अमाउंट होता है जमा करना होता है। जैसे 10 करोड़ का आपने डिसाइड किया कि 10 साल में हमको 1 करोड़ रुपए चाहिए, तो दो चीज़ें आपने डिसाइड कर लिया, 10 साल और 1 करोड़ रुपए। आपका टारगेट ऑलरेडी डिसाइडेड है। आप इसमें ये कैलकुलेट करना है कि हमको कितना पैसा मंथली जमा करना है, कितना पैसा हम म्यूचुअल फंड में हर महीने जमा करें, SIP के द्वारा जमा करें और उसको कंटिन्यू जमा करते रहें। दूसरी चीज़ जो है, इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि अगर मान लीजिए आपका 9 साल में ही टारगेट कंप्लीट हो गया तो आप अपना पैसा जो है सेफ मोड में रख लीजिए। ये नहीं कि बिल्कुल 10 साल पे वेट कर रहे हैं कि जब 10 साल पूरा होगा, हो सकता है कि साढ़े नौ साल में वो 1 करोड़ 5 लाख 6 लाख पहुंच जाए और जब आपको पैसा निकालना हो तब मार्केट बेरिश मोड में यानी मार्केट गिर चुकी हो, आपके 10 करोड़ की वैल्यू जो है पंचानबे लाख बचे, तो आपका 5 लाख का नुकसान हो जाएगा। अपने टारगेट से 5 लाख दूर रहेंगे। तो पहली चीज़ क्या हुई, दोनों में से जो चीज़ आपको पहले मिल जाए। फिर इसके अलावा क्या ध्यान रखना है कि आपको जो है पेशेंस के साथ निवेश करना है। ये नहीं कि देखा हमारा जो है 3 साल में जो है 15 लाख रुपए हमारे फंड की वैल्यू हो गई, 10 लाख रुपए हमने निवेश, निवेश किया, इन्वेस्ट किया, उसकी वैल्यू 15 लाख रुपए हो गई। हमने सोचा कि चलो मेरे सामने ये खर्चा आ गया, इसको निकाल करके वहाँ खर्च कर दिया, और फिर सोचे कि हम जो है 15 लाख रुपए एक बार फिर लगा देंगे। ऐसा कभी नहीं होना, आप किस अपना गोल कभी नहीं अचीव कर पाएंगे। आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपने कहीं जाने का, अपना यात्रा करने का प्लान बनाया कि लखनऊ से मुझे दिल्ली जाना है, दिल्ली से आप निकले 50-100 किलोमीटर आगे चले, आपको याद आया कि मेरा ये काम छूट गया है, वापस फिर लौट करके लखनऊ चले आए। फिर उसी टाइम आपने सोचा कि अब की बार हम थोड़ा स्पीड से जाएंगे, लौट करके आए। फिर उसके बाद जब यहाँ से दोबारा गए साल भर बाद 150 किलोमीटर के बाद गए, फिर आपको याद आया कि अरे मेरा ये तो काम छूट गया, लौट आए। तो इससे क्या हुआ, ना तो आप दिल्ली कभी पहुंच पाएंगे टाइम से और ना ही आपका गोल कंप्लीट हो पाएगा। उसी तरह से सेम कंडीशन इसमें है। अब हमको करना कितना होगा, कितना अमाउंट हम इन्वेस्टमेंट करें मंथली, तो इसमें हमने दो कैलकुलेशन किए हैं।
समय कम है, दस साल का है। दो तरह दो रिटर्न हमने कैलकुलेट किए, एक तो दस परसेंट का और दूसरा जो है बारह परसेंट का। अगर दस परसेंट का हम रिटर्न मान लेते हैं और सात परसेंट इन्फ्लेशन रेट है, तब भी आप तीन परसेंट गेन पे रहेंगे। और बारह परसेंट अगर रिटर्न माने, रिटर्न हमेशा जो है इक्विटी का आपका जीडीपी प्लस इन्फ्लेशन, इन दोनों को मिला कर के आएगा। इसमें अल्फ़ा को ऐड नहीं किया। अल्फ़ा जो फंड मैनेजर की एबिलिटी या योग्यता होती है उसको कहते हैं, उसको नहीं ऐड किया, क्योंकि आज के समय में 40-45 म्यूचुअल फंड कंपनीज हैं। किसी भी एक कैटेगरी के फंड का आप परफॉर्मेंस देखेंगे तो सबके अलग-अलग होंगे। वो इसीलिए अलग-अलग होते हैं, कोई फंड मैनेजर जो है अलग स्टॉक्स उठाता है, कोई दूसरा फंड मैनेजर अलग कैटेगरी के स्टॉक्स लेता है, इसलिए जो है अलग-अलग आते हैं। तो अगर 10% आप रिटर्न मानिए तो उसमें जमा करना होगा उनचास हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये पर मंथ की एक SIP शुरू करनी होगी, और 12% के हिसाब से चवालीस हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये की एक SIP हमेशा शुरू करनी है। 10% के हिसाब से आपका जमा होगा जाके उनसठ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ अट्ठासी रुपये, उनसठ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ अट्ठासी रुपये, और 12% के हिसाब से तिरपन लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचासी रुपये। अब कई लोग ये कहेंगे कि 10 साल में तो अगर हम ये पैसा जमा करें तो बैंक में भी मेरा दूना हो जाएगा। पहली चीज़, बैंक में आपको मैक्सिमम रिटर्न अगर हम सात परसेंट मानते हैं तो 10 साल में जस्ट डबल हो जाएगा, लेकिन आप वहाँ पे एक साथ पैसा जमा कर रहे हैं, यहाँ आप पार्ट में पैसा जमा कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा अमाउंट इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो इसलिए जो है आपका अगर वहाँ पे जा कर के बैंक में आप आरडी कर रहे हैं शायद इतना पैसा नहीं होगा। आरडी मीन्स रेकरिंग डिपॉजिट। अब दूसरी चीज़ ये है, कई लोग सोचेंगे कि अच्छा चलिए हम जो है इसको एक साल डिले कर देते हैं, नौ साल में ही अपना पूरा निवेश कर लेंगे जितना पैसा होगा। तो इस तरह से अगर बहानेबाजी हो जाएगी तो हो सकता है कि आपके पास इतना ज़्यादा अमाउंट हो जाए मंथली कि ना जमा कर पाएँ या दिक्कत आ जाए, आज करें कल बंद भी करना पड़ जाए। अगर एक साल डिले कर रहे हैं तब जो है ये आपका हो जाएगा अट्ठावन हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये दस परसेंट के हिसाब से, और बारह परसेंट के हिसाब से तिरपन हज़ार। ये पूरा चार्ट एक शेयर कर रहे हैं हम, इसमें आप लोग देख सकते हैं। अब तीसरी चीज़ ये उठती है, कई लोग सोचते हैं कि जब ये पैसा हमारे पास होगा उस समय तो इसमें हमको टैक्स भी देना पड़ेगा, इनकम टैक्स भी देना पड़ेगा। देखिए जितनी भी इनकम्स होती हैं, चाहे कोई सैलरीड पर्सन हो, बिजनेसमैन हो, किसी भी तरह का, उसमें सबसे पहला अधिकार जो है भारत सरकार का होता है।
अगर कोई ये सोचे कि ये हमारी इनकम है तो आपके पास वो पहले टैक्स कट के आएगी, जो भारत सरकार का है उसी के पास जाएगा, या आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस देने पड़ेंगे। आज के टैक्स के अनुसार जो टैक्स स्लैब है या उसके हिसाब से आपने पैसा इक्विटी में लगाया, इसलिए जो है उस समय जो कैपिटल गेन होगा, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा, उस पर आपको दस परसेंट टैक्स देना होगा। एक परसेंट, एक लाख तो आपका एग्जेम्प्ट होगा और रेस्ट अमाउंट पे टैक्स देना होगा दस परसेंट के हिसाब से। एक साल का पैसा होगा, उसमें एक साल नहीं पूरा हुआ होगा, उस पर अगर गेन हो रहा तो आपको पंद्रह परसेंट देना। कंडीशन सिर्फ यही है कि आपको पेशेंस के साथ अपनी SIP कंटिन्यू रखनी है। अगर आप बीच में ब्रेक कर रहे हैं तो आपका टारगेट नहीं कंप्लीट होगा, इसलिए आप पेशेंस के साथ अपनी SIP कंप्लीट रखिए, आपका जो है गोल हमेशा पूरा होता रहेगा। इस तरह की अगर किसी की और भी क्वेरीज हो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए, उसके जवाब दिए जाएंगे। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Financial with Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें और शेयर करें, कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।